चार्जिंग बगेरा वो आपके घर पे ही हो जाता है सर अच्छा अच्छा कितना टाइम लग जाता है सर इसमें फुल चार्ज करने में सर अगर फास्ट चार्जर लेते हो तो आरांग जीरो से फुरा चार्ज करने में 7 घंटे के ऐसा लगता है वेकिन मेरा फास्ट चार्जर दिल से शुक्रिया तो आप देख सकते हैं इस इलेक्टरिक कार में आपको सनरूप मिल जाता है और वो भी ऑटोमेटिक ये जो आप हमारे सामने इलेक्टरिक कार देख सकते हैं इस इलेक्टरिक कार हमारा टाटानेक्षन EVMAX है और इस इलेक्टरिक कार का टॉप स्पीद है 140 आज की इस वीडियो पे मैं आप लोगों को इलेक्टरिक कार टाटा नेक्षन इबी मैक्स के बारे में बताने वाला हूँ मैं अब सबको बताने वाला हूँ टाटा नेक्षन इबी मैक्स इलेक्टरिक कार का टॉप स्पीड कितना है इस इलेक्टरिक कार को फुल चर्च करने पे कितना किलोमीटर चलेगा एंड इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ये जो इलेक्टरी कार है इस कार को फुल चार्च करने में कितना टाइम लग जाता है इसलिए आज की इस वीडियो को आप कंप्लीट जरूर वाच कीजिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गोपाल आज की इस वीडि सपहे भी आते रहेंगे जो चलिए शुडू करते है इस इल्लेक्टरी कार का साइट प्रॉफाइल तो आप लोगों ने देखा इस इलेक्टरी कार का साइट प्रॉफाइल तो यह जल्दी से एक बार बैक साइट भी देख लेते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस इलेक्टरिक कार का बैक साइट जो की देखने में काफी खूफ सुरत लग रहा है यहाँ पे regulatory नेक्शन देख हुआ tornado tulis नेक्षन लिखा हुआ जो की काफी कमाल का लग रहा है बैक साइड यह हमारा टाटा नेक्षन इवी मैक्स इलेक्ट्रिक कार के अंदर में कौन सा बैटरी एंड कितना वाट का मोटर का यूस किया है और इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ यह इलेक्ट्रिक कार एक्चली काम करते कैसे है अगर आपको इसके बारे में फुल डीटेल्स में जानकरी चाहिए तो फिर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए क्यूंकि आने वाले वीडियोस पे मैं आ इसे का हवा निकलता है इसमें वाइरलेस चार्जर है इसमें ना सर यह वाइरलेस चार्जर हो गया हां जी हां जी सर और ऑटोमेंटिक है ओके ऑके संडूरूप पगेरा सभी है अच्छा यह संडूरूप है इसको सर एक बार वह दिखा दीजे ना अच्छा अच्छा अच् सबस्क्राइब करता थे इस में फुल चर्च करने पर वाइन अण्यों सब्सक्राइब तिन्सो किलोमेटर के ऊपर का रेंज है एक बार फुल चर्च करने पर सब्सक्राइब ततनेशसरे पर इस frågor 2300 सब्सक्राइब 3060 से 305 इस का चार्जिं। बगेर वो आपके घर पर ही हो जाताइया I'm कितना टाम लग जाता है इसमें फूल चैर्ज करने में में अगर फास्ट चार्जर लेता हो तो अरॉंग जीरो से शुछीड garmentand लेकिन नहीं लिए अच्छा तो इसमें लग जाता है 11 घंटा चार्च करने में सारे 300 किलिमेटर मतलब चल जाता है अच्छा कि इतने सीट का है सरी यह फाइफ सीटर चले चले सर्म मुझे तो लगता है कि सीली गुर में पहली बार है कि जो मतलब नेक्सन टाटा नेक्सन इभ इभी मैक्स है इभी मैक्स जी-जी-जी मुझे लग रहा है कि सर अब पहली बार है कि यह यह इलेक्ट्रिक वीकल्स मर्ण पोर रिलर के लिए काफी काफी वह है और बुकिंग तो एकदम भयंकर है वेटिंग पिरिड अभी भूक करो गे तो कम से कम 4-5 महिने से पहले गारी हरे बिए करने का सांद सिस्टम वग Après करने काफी वाज्याद अगरा है अधी मीदra करने कि वर से आई खरी स्थर्चार रिखात करके दिखाएंगी क्या इसको चारी स्टार्टeking एक गश्ट मनगे एक इस संटा सब्सक्राइबूर कर सबस्याता ड operates कशा यह मत्लब पावर बटन अधून जी एक पाइड चला कर दिखें न फोरा संसा कैसे सांट आता है बस वहां कोई भी सांट नहीं है तो आप लोगों ने देखा इस इलेक्ट्री कार का टॉप स्पीड है 140 एंड इस इलेक्ट्री कार को एक बर फुल चर्ज करने पे आपको 300 प्लास माइलेज मिलने वाला है